आप सभी को नमस्कार, स्वागत है आप सभी का चैनल Astrologer में। आज के इस वीडियो में हम जानने वाले हैं कुंडली में मौजूद नौ घातक योगों के बारे में। हम जानेंगे कैसे बनते हैं ये योग और क्या प्रभाव उत्पन्न करते हैं जीवन में। वैदिक ज्योतिष में जब कुंडली का अध्ययन होता है तो शुभ और अशुभ योगों को भी देखा जाता है। जहां शुभ योग जातक को बेहतरीन जीवन देते हैं, वहीं अशुभ योगों के कारण जातक को खूब परेशानी का सामना करना पड़ता है। प्रेम जीवन में परेशानी आती है, कामकाज में परेशानी आती है, परिवार के सुख में कमी आती है, आर्थिक तंगी से गुजरना पड़ता है, मान सम्मान नहीं मिल पाता है, जातक डरा डरा सा जीने लगता है। तो आइए जानते हैं वैदिक ज्योतिष के अनुसार नौ ऐसे योगों के बारे में जो जातक के जीवन में संघर्ष पैदा करते हैं। पहला है चांडाल योग। जब गुरु के साथ राहु या केतु कुंडली के किसी भी भाव में बैठे हैं तो चांडाल योग बनता है। यह योग जातक के लिए बहुत ही हानिकारक होता है और इसके कारण कर्जा बढ़ता जाता है, आर्थिक नुकसान बढ़ता जाता है, व्यापार में नुकसान होने लगता है। अगर कोई पैसा ले ले तो वो वापस नहीं करता है। कुंडली के जिस भाव में यह योग बनेगा उसके हिसाब से ही परिणाम ज़्यादा देखने को मिलेंगे। उदाहरण के लिए अगर व्यापार वाले भाव में चांडाल योग बन जाए तो व्यापार में जातक बर्बाद हो जाएगा, विवाह में परेशानी आएगी, बार बार धोखा मिलेगा। अगर संतान भाव में चांडाल योग बन जाए तो जातक संतान के कारण परेशान होता रहेगा, संतान रोगी रह सकती है। कामकाज के भाव में अगर चांडाल योग बन जाए तो जातक का कामकाज स्थिर नहीं रह सकता, उसे बार बार काम बदलना पड़ सकता है, स्थायी नौकरी नहीं मिल पाती, मिल जाए तो किसी न किसी कारण से छोड़ना पड़ती है। अतः अगर कुंडली में चांडाल योग के कारण बहुत परेशानी आ रही हो तो इसका उपाय ज्योतिष से पूछ के अवश्य करना चाहिए। यहाँ यह भी जानना आवश्यक है कि कोई एक उपाय नहीं होते हैं दोषों को दूर करने के लिए। कुंडली में योग कहाँ बन रहा है, उसकी शक्ति कितनी है, उसके हिसाब से ही उपाय निकाले जाते हैं। अतः अच्छे ज्योतिष को कुंडली अवश्य दिखाना चाहिए। सूर्य ग्रहण योगा, यह योग तब बनता है जब राहु और केतु के साथ सूर्य बैठे हों कुंडली के किसी भी भाव में। सूर्य ग्रहण के प्रभाव से जातक को मान सम्मान मिलने में बहुत परेशानी आती है, पैतृक संपत्ति के सुख में कमी आती है, जातक का तेज कम होता है, पिता के स्वास्थ्य के कारण परेशानी बनती है, कानूनी अड़चनें बहुत आती हैं, हायर ऑफिशियल्स के साथ संबंध बनाने में काफ़ी कठिनाई महसूस होती है।
कुंडली के जिस भाव में सूर्य ग्रहण योग बनेगा उस भाव के हिसाब से परिणाम ज़्यादा दिखेंगे। यहाँ यह भी जानना आवश्यक है कि सूर्य ग्रहण के दुष्प्रभाव को कम करने के लिए कोई एक उपाय नहीं है। योग किस भाव में बना है, उसकी शक्ति कितनी है, उसके आधार पर इसके उपाय निकाले जाते हैं। अतः कोई अच्छा ज्योतिषी आपकी कुंडली का माइन्यूट एनालिसिस करके ही सही उपाय आपको दे सकते हैं। पितृदोष। जब भी कुंडली में नवे भाव में शत्रु राशि के राहु या केतु बैठ जाएं तो पितृदोष बनाएगा, या फिर कुंडली में सूर्य शत्रु का हो तो भी पितृदोष बनेगा, या फिर शनि पीड़ित हो तो भी पितृदोष को जन्म देते हैं। कुछ विद्वानों का मानना है कि यदि कुंडली के दूसरे, पांचवें या फिर नवे भाव में राहु, केतु या शनि बैठ जाएं तो भी पितृदोष बनता है। इस दोष के कारण जातक के जीवन में हर काम में बाधा उत्पन्न होती है। बिना संघर्ष के कोई सुख प्राप्त नहीं होता है। बनता हुआ काम भी बिगड़ जाता है। संतान रोगी हो सकती है, कर्जा बढ़ सकता है, गंभीर रोग उत्पन्न हो सकता है, विवाह में देरी हो सकती है आदि। अतः इसका उपाय शीघ्रातिशीघ्र करना चाहिए। नाग दोष। यदि जातक के कुंडली में पंचम भाव में राहु मौजूद हो तो ऐसे में प्रबल नाग दोष बनता है। नाग दोष के कारण जातक को संतान हानि, विद्या प्राप्ति में परेशानी, शत्रु बाधा, असाध्य रोग से परेशानी होती है। कुछ जातकों को स्वप्न में भी नाग डसने का भय लगता है। भयानक सपने परेशान कर सकते हैं। इसका सबसे सरल उपाय यह है कि शिव आराधना की जाए और दूसरे उपाय कुंडली में ग्रहों की स्थिति को देखने के बाद ही निकाले जाते हैं, जो कि आपको एक अच्छा ज्योतिषी बता सकता है। अंगारक दोष। कुंडली के किसी भी भाव में अगर मंगल के साथ राहु या केतु बैठ जाएं तो अंगारक दोष को जन्म देता है। यह योग दुर्घटना को जन्म देता है और अगर ये योग किसी जातक के कुंडली में अष्टम भाव में बन जाए तो निश्चित ही जातक दुर्घटनाओं में बहुत कुछ गंवा देता है। अगर अंगारक योग लग्न में बन जाए तो जातक को भयंकर क्रोधी बना देता है। इस प्रकार विभिन्न भावों में अंगारक योग बनने के विभिन्न प्रकार के परिणाम देखने को मिलते हैं। इस योग का समाधान जरूर करते रहना चाहिए, अन्यथा जातक गलत मार्ग में भी चला जा सकता है, नशे का आदि भी बन सकता है, क्राइम भी कर सकता है, गंभीर रोग का शिकार भी हो सकता है। पिशाच योग। अगर कुंडली में राहु या केतु शनि के साथ बैठ जाएं तो प्रबल पिशाच योग बनता है। इसके कारण जातक को कभी गंभीर समस्याओं से गुजरना पड़ता है। ऊपरी बाधा परेशान कर सकती है। जातक को बार बार नजर दोष से गुजरना पड़ता है। हर काम में रुकावट आती है, डरावने सपने आते हैं, शत्रु बाधा बहुत बढ़ जाती है। जातक काले जादू से भी परेशान रह सकता है।
अगर कुंडली में पिशाच योग हो तो ऐसे में सुरक्षा के लिए प्रयोग अवश्य करवाने चाहिए ज्योतिष से सलाह लेके। केमद्रुम योग, यह योग चंद्रमा से जुड़ा हुआ है। अतः अगर चंद्रमा कुंडली में अकेला हो या फिर उसके आगे पीछे भाव में कोई ग्रह ना हो या फिर उस पर किसी ग्रह की दृष्टि ना पड़ रही हो तो ऐसे में जातक केमद्रुम योग से ग्रस्त होता है। इस योग के कारण जातक को बहुत ज़्यादा परिश्रम करना पड़ता है, हर काम में बाधा आती है, विवाह देर से होता है, जीवन साथी के साथ संबंध सही नहीं बन पाते हैं, संतोषजनक आय नहीं हो पाती है। तो अगर आपके कुंडली में केमद्रुम योग बन रहा हो तो ऐसे में जरूरी है कि आप उचित उपायों को ज्योतिष से सलाह लेके अवश्य करते रहें। विष योग, अगर कुंडली में शनि और चंद्रमा साथ में बैठ जाएं या फिर एक दूसरे को पूर्ण दृष्टि से देखें तो विष योग का निर्माण करता है। इस योग के कारण जातक को मानसिक परेशानी से गुजरना पड़ता है, प्रेम संबंधों में बहुत परेशानी आती है, स्वास्थ्य रह रह के खराब होता रहता है। ऐसे में जरूरी है कि कुंडली का पूरा विश्लेषण करवा के सही उपाय किया जाए। चंद्र ग्रहण योग, अगर कुंडली में चंद्रमा के साथ किसी भाव में राहु या केतु बैठ जाएं तो ऐसे में चंद्र ग्रहण योग बनता है। इस योग के कारण जातक को बहुत परेशानी उठानी पड़ती है, माता के स्वास्थ्य पर असर पड़ता है, जातक मानसिक तौर पर कमजोर पड़ता है, नजर बहुत लगती है, डर बहुत लग सकता है आदि। तो इस प्रकार हमने देखा कि कुंडली में कौन से 9 प्रकार के दोष मिल सकते हैं वैदिक ज्योतिष के अनुसार और उनसे हमें क्या-क्या नुकसान हो सकता है। कुंडली में मौजूद दोष कितना असर दिखाएंगे ये इस बात पर निर्भर करेगा कि वो किस भाव में बने हैं और उनकी शक्ति कितनी है। तो अगर आप भी अपनी कुंडली दिखवाना चाहते हैं और जानना चाहते हैं कि आपकी कुंडली में मौजूद शक्तिशाली ग्रह कौन से हैं, कमजोर ग्रह कौन से हैं, नुकसानदायक योग कौन से हैं, तो आप ज्योतिष सलाह के लिए अवश्य संपर्क कर सकते हैं। तो उम्मीद है इस वीडियो में आपको 9 प्रकार के हार्मफुल योगों के बारे में जानकारी प्राप्त हुई होगी। इसकी पूरी डिटेल्स पढ़ने के लिए आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जा सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए ओम नमः शिवाय।